दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों से अमेरिका भारत के ऊपर थोड़ा अधिक ही मेहरबान है और जो अमेरिका एक समय तक भारत को अपने साधारण हथियार तक देने के लिए तैयार नहीं था, वही अमेरिका अब भारत को केवल मात्र अपने आधुनिक से आधुनिक हथियारों का ऑफर ही नहीं कर रहा है, बल्कि इन हथियारों के टेक्नोलॉजी तक को देने के लिए तैयार है। आप लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से अमेरिका के द्वारा भारत को अपने फाइटर एयरक्राफ्ट और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के साथ साथ अनमैन एरियल व्हीकलों को बेचने को लेकर प्रयास किया जा रहा है। तो वहीं पे अब रिपोर्टों में ये तक दावा किया जा रहा है कि अमेरिका अपने कुछ महत्वपूर्ण हथियार जैसे कि टैंक, ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट तक को भारत के साथ मिलकर ज्वाइंटली बनाना चाहता है। और दोस्तों, अब इन हथियारों के लिस्ट में और एक नया हथियार जुड़ चुका है और रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि अमेरिका के द्वारा भारत को जैवलिन जैसे दुनिया के सबसे सोफिस्टिकेटेड एंटी Tank गाइडेड मिसाइलों के टेक्नोलॉजी देने को लेकर भी ऑफर किया जा रहा है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक अमेरिका भारत के साथ मिलकर जैवलिन एंटी Tank गाइडेड मिसाइलों के को प्रोडक्शन तक को करना चाहता है। बेसिकली दोस्तों, पिछले कुछ सालों के अंदर अगर देखा जाए तो अमेरिका के द्वारा अपने Jet इंजन के टेक्नोलॉजी से शुरू करके ड्रोनों के टेक्नोलॉजी तक को भारत को ऑफर के तहत पेश किया जा चुका है। पर दोस्तों, भारत की तरफ से भी ये साफ कर दिया गया है कि भारत फिलहाल उन्हीं हथियारों को खरीदेगा जो भारत के द्वारा नहीं बनाया जा रहा है और जिसका ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव होगा। और दोस्तों, इसी भारत के शर्तों को देखते हुए अमेरिका के द्वारा जैवलिन जैसे खतरनाक तरीन एंटी Tank गाइडेड मिसाइलों के को प्रोडक्शन का ऑफर भारत के सामने रखा गया है। बेसिकली आप लोगों को बता दूं कि एक समय ऐसा भी था जब भारत के द्वारा जैवलिन जैसे एंटी Tank मिसाइलों को बड़े मात्रा में खरीदने को लेकर भी तैयारी किया गया था, लेकिन उस दरमियान जैवलिन के जगह में भारत के द्वारा इजरायली स्पाइकर मिसाइलों को अधिक महत्व दिया गया और बाद में भारत के खुद के स्वदेशी एंटी Tank गाइडेड मिसाइलों के डेवलपमेंट को देखते हुए भारत के द्वारा अधिक मात्रा में स्पाइकर जैसे मिसाइल तक को नहीं खरीदा गया। पर दोस्तों, फिलहाल ये बात तो साफ नहीं हुआ है कि क्या भारत की तरफ से कुछ विदेशी एंटी Tank गाइडेड मिसाइलों को खरीदने को लेकर कोई इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है, लेकिन एएनआई के एक रिपोर्ट में ये कंफर्म किया गया है कि अमेरिका के कंपनी भारत के साथ जैवलिन के ज्वाइंट प्रोडक्शन को लेकर चर्चा कर रहा है। और दोस्तों, ये भी दावा किया जा रहा है कि खाली जैवलिन ही नहीं बल्कि ऐसे और भी कई सारे हथियार है जिसके ज्वाइंट प्रोडक्शन को लेकर अमेरिकी कंपनी भारत के अलग अलग कंपनियों के साथ बातचीत कर रहा है। अब दोस्तों, फिलहाल देखा जाए तो रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के दरमियान एक बात तो ये साफ हो चुका है कि ऐसे जो shoulder fire anti tank guided missile और shoulder fire surface to air missile है, ये लड़ाई के रूप को संपूर्ण रूप से बदल सकता है और आने वाले समय में लड़ाई में इन हथियारों को एक प्रमुख हथियार के रूप में देखा जा रहा है। और फिलहाल इंडियन आर्मी के बेड़े को अगर देखा जाए तो इंडियन आर्मी के बेड़े में ऐसे shoulder fire anti tank guided मिसाइलों के कमी है और इंडियन आर्मी के पास फिलहाल कुछ लिमिटेड संख्या में इजरायली स्पाइकर जैसे मिसाइल है। हालांकि इंडियन आर्मी के लिए स्वदेशी man portable anti tank guided missile और नाग मिसाइलों को तैयार किया जा चुका है, जो कि एक थर्ड जनरेशन के एंटी Tank गाइडेड मिसाइल है। पर वहीं पे अगर man portable anti tank guided मिसाइलों को या फिर shoulder fire anti tank guided मिसाइलों को देखा जाए तो भारत के द्वारा डेवलप किया हुआ मिसाइलों को अब तक बड़े मात्रा में तैयार नहीं किया गया है, जो कि आने वाले समय में नो डाउट बड़े मात्रा में तैयार होकर इंडियन आर्मी के बेड़े में शामिल होगा।
पर कुछ मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इस तरीके के स्वदेशी मिसाइलों के साथ साथ इंडियन आर्मी को पैरेलली एक विदेशी मिसाइलों का भी जरूरत हो सकता है, जो कि दो अलग अलग तरीके से इंडियन आर्मी को मॉडर्नाइज करने में मदद करे। अब दोस्तों, यहाँ पे एक man portable anti tank guided मिसाइलों में कई तरीके के इक्विपमेंट होता है, जिनमें इसके missile launcher, target acquisition system और फायर कंट्रोल सिस्टम होता है। और रिपोर्ट के मुताबिक अगर भारत के द्वारा अपने बेड़े के लिए कोई विदेशी ऐसे मिसाइल को खरीदा जाता है तो नो डाउट भारत इन सभी इक्विपमेंटों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी चाहेगा। हालांकि दोस्तों, अमेरिका को भी अब पता चल गया है कि अगर अब अमेरिका के द्वारा भारत के सामने ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को लेकर कोई अड़ंगा अपनाया जाता है तो भारत अमेरिका से हथियारों को नहीं खरीदेगा और भारत के ये जो बड़े मार्केट है इससे अमेरिका को हाथ धोना पड़ेगा। जबकि वहीं पे भारत के सामने ऑप्शन के रूप में केवल मात्र अमेरिका ही नहीं है, बल्कि अमेरिका के अलावा इजराइल, फ्रांस, ब्रिटेन जैसे देश के द्वारा भी इस तरीके के मिसाइलों को बनाया जा चुका है। और अगर अमेरिका जैवलिन मिसाइलों के टेक्नोलॉजी नहीं देता है तो भारत को नो डाउट इनमें से कोई ना कोई देश मिसाइलों के टेक्नोलॉजी दे देगा। और अगर ये देश भी भारत को इन मिसाइलों के टेक्नोलॉजी नहीं देता है तो नो डाउट भारत को कुछ और इंतजार करना पड़ेगा, जिसके बाद भारत के खुद के man portable anti tank guided missile भी बड़े मात्रा में प्रोड्यूस हो जाएगा और भारत अपने जरूरतों को स्वदेशी तरीके से पूरा कर सकेगा। और शायद यही एक कारण है जिसके वजह से अमेरिका भारत के सामने झुकने के लिए तैयार हो चुका है और भारत को अपने सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी जो कभी भी अमेरिका किसी अन्य देश को नहीं दिया है उसे देने तक के लिए तैयार हो चुका है। अब दोस्तों, एक तरफ जहां पे अमेरिका भारत को man portable anti tank guided missile Javelin जैसे मिसाइलों का टेक्नोलॉजी दे रहा है, तो वहीं पे एक समय ऐसे भी था जो मिसाइल आज भारत के पास है वही मिसाइल भारत फ्रांस से हासिल करने का प्रयास किया था, लेकिन फ्रांस जैसे देश तक भारत को वो मिसाइल नहीं दिया। दोस्तों, मैं यहाँ पे मीटियोर मिसाइल का बात कर रहा हूँ और ये जो मीटियोर मिसाइल है फिलहाल इसे राफेल एयरक्राफ्टों के सबसे ताकतवर तरीन एयर टू एयर मिसाइल के रूप में देखा जा रहा है। लेकिन एक समय ऐसा भी था जब भारत अपने बेड़े के मिराज 2000 एयरक्राफ्टों के लिए मीटियोर मिसाइल चाहता था, लेकिन भारत को ये मीटियोर मिसाइल तब नहीं मिला था। अब दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक साल 2019 वो साल था जब इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े के डैसॉल्ट एविएशन के द्वारा निर्माण किया हुआ मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्टों के लिए एमबीडीए के मीटियोर मिसाइल चाहता था, पर तब इसे भारत के लिए रिजेक्ट कर दिया गया था। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इस रिजेक्शन के पीछे दो बड़े और महत्वपूर्ण कारण हैं। अब यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि भारत और फ्रांस के बीच में रिलेशनशिप इतना स्ट्रांग है कि अगर ये दो बड़ा कारण नहीं होता तो फ्रांस के तरफ से या फिर कहे तो एमबीडीए कंपनी के तरफ से मीटियोर जैसे मिसाइलों को कभी रिजेक्ट नहीं किया जाता और आज इंडियन एयरफोर्स के मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्टों के बेड़े में भी मीटियोर मिसाइल होता। अब दोस्तों, मीटियोर जैसे ताकतवर तरीन मिसाइल ऐसे ही मिराज 2000 एयरक्राफ्टों में नहीं लग सकता। किसी भी एयरक्राफ्टों में नए मिसाइल को लगाने के लिए एयरक्राफ्टों को कुछ स्पेसिफिक मॉडिफिकेशन के अंतर्गत आगे बढ़ना पड़ता है। और रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि ये जो मॉडिफिकेशन था ये काफी अधिक एक्सपेंसिव था। मतलब अगर एमबीडीए के मीटियोर जैसे ताकतवर तरीन मिसाइल को डैसॉल्ट एविएशन के मिराज 2000 एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट किया जाना था तो भारत को काफी अधिक खर्चा वहन करना पड़ता। वहीं पे दोस्तों दूसरा जो कंसर्न था वो था मिराज 2000 एयरक्राफ्टों के फुल कैपेबिलिटी और इसके मीटियोर जैसे मिसाइलों को इस्तेमाल करने के क्षमता को लेके। बेसिकली दोस्तों मीटियोर को दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन एयर टू एयर मिसाइल के रूप में देखा जाता है, जबकि मिराज 2000 फिलहाल एक पुराना एयरक्राफ्ट हो चुका है। हालांकि नो डाउट इन एयरक्राफ्टों के पास अभी भी इस जनरेशन के किसी अन्य एयरक्राफ्टों के मुकाबले में अधिक ताकत है, लेकिन फिर भी अगर मीटियोर मिसाइलों को मिराज 2000 एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट किया जाता और इतना बड़ा खर्चा भी किया जाता तो एक तरीके से आप कह सकते थे कि ये रिसोर्सेज का फुल यूटिलाइजेशन नहीं होता। हालांकि वहीं पे मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्टों में active electronically scan array radar भी नहीं है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि मिराज 2000 में मीटियोर लगाना भारत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग फैक्टर होता और अगर इसमें मीटियोर लगता भी तब भी भारत को इसमें active electronically scan array radar को जोड़ना पड़ता। और आप लोगों को तो ये भी पता होगा कि ज्यादातर देशों के द्वारा मिराज 2000 एयरक्राफ्टों को ऑलरेडी रिटायर्ड किया जा चुका है और इंडियन एयरफोर्स भी साल 2035 से इन एयरक्राफ्टों को रिटायर करेगा और एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस के लिए फिलहाल अन्य देशों से सेकेंड हैंड एयरक्राफ्टों को हासिल किया जा रहा है ताकि स्पेयर पार्ट्स का सप्लाई बरकरार रहे। और ऐसे में अगर ये खर्चा करके मीटियोर जैसे मिसाइलों को इन एयरक्राफ्टों में लगा भी दिया जाता तो भी इन एयरक्राफ्टों को 10 से 15 साल से अधिक इस्तेमाल नहीं किया जाता। हालांकि मिसाइलों को इंटीग्रेट करने के लिए एयरक्राफ्टों के जो स्पेसिफिक मॉडिफिकेशन है उसके लिए भी भारत को कम से कम 3 से 4 साल और अतिरिक्त इंतजार करना पड़ता है। और आप लोगों को तो ये भी पता है कि भारत के अंदर ऐसे डिफेंस डील किस तरीके से डिले होता है और किसी भी मॉडिफिकेशन के प्रोजेक्ट में भी 2-3 साल डिले तो नॉर्मल ही है। मतलब दोस्तों साल 2019 में अगर भारत को इसे लेके अप्रूवल मिल भी जाता तब भी साल 2025 तक शायद ही मिराज 2000 एयरक्राफ्टों में मीटियोर मिसाइल लग सकता था और अगर ऐसा होता तो मीटियोर मिसाइलों को लगाने के बाद इन एयरक्राफ्टों को केवल 10 साल का ही इस्तेमाल किया जाता और ये एक तरीके से पैसा और रिसोर्स दोनों का ही बर्बादी है। फिलहाल दोस्तों मीटियोर मिसाइलों को देखा जाए तो ये इंडियन एयरफोर्स के बेड़े के 36 राफेल एयरक्राफ्टों के सबसे प्रमुख हथियार है और राफेल एयरक्राफ्टों के डील के अंतर्गत ही इंडियन एयरफोर्स के द्वारा इन हथियारों को खरीदा गया था। वहीं पे दोस्तों भारत के बेड़े में जो मीटियोर मिसाइल है ये करीब करीब 150 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है। हालांकि इसके जो नो स्केप जोन है वो करीब करीब 100 किलोमीटर है। पर अगर इसके यूरोपियन वर्जनों को देखा जाए, मतलब फ्रांस के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले मीटियोर मिसाइलों को देखा जाए तो नो डाउट उसके रेंज करीब करीब 200 से 250 किलोमीटर तक आ जाता है। हालांकि भारत के मिसाइलों के रेंज के बारे में कभी भी कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आया है, मतलब ये जो 150 किलोमीटर रेंज कहा जा रहा है ये भी एक तरीके से मीडिया का ही जानकारी है। पर दोस्तों मीटियोर मिसाइल के रेंज और इसके हाईली मैन्यूवरेबल कैपेबिलिटी के वजह से इन मिसाइलों को दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन beyond visual range air to air missile कहा जाता है। लेकिन अब भारत भी अपने खुद के मीटियोर जैसे ताकतवर मिसाइलों को बना रहा है और एक तरफ जहां पे अस्त्र मार्क वन जैसे 110 किलोमीटर रेंज वाले beyond visual range air to air missile Bharat की तरफ से तैयार किया जा चुका है, तो वहीं पे अब नेक्स्ट स्टेप अस्त्र मार्क टू मतलब 160 किलोमीटर रेंज वाले beyond visual range air to air missile. और ये अस्त्र मार्क टू जैसे मिसाइल तैयार होने के बाद नो डाउट भारत को और अपने एयरक्राफ्टों के लिए मीटियोर जैसे मिसाइलों का तलाश और फ्रांस जैसे देशों के अप्रूवल का आवश्यकता नहीं रहेगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि मीटियोर मिसाइल अगर मिराज 2000 में नहीं लग सका तो क्या भारत को अब अस्त्र मार्क वन और अस्त्र मार्क टू जैसे मिसाइलों को इसमें लगाना चाहिए या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।